तो चलिए आज हम आपको जानकारी देंगे कि बकरियों में होने वाले रोग से उनका बचाव कैसे किया जाए। चलिए देखते हैं फीचर और लेते हैं जानकारी।
बकरियों में कौन कौन से रोग होते हैं तथा उनका बचाव किस प्रकार से किया जाए?
यहाँ झारखंड में खास करके गुमला में पीपीआर बीमारी और एफएमडी, एचएसबीक्यू ये सब गोट पॉक्स ये खास करके यहाँ पर आती है। इसमें बचाने के लिए ये है कि आपको समय से टीकाकरण करवा लेना है और अगर टीकाकरण नहीं कराते हैं तो एक भी अगर चपेट में आता है तो जितने भी घर में रखते हैं वो पूरे में फैल जाती है। रोकथाम का मात्र एक ही उपाय है, समय पर टीकाकरण करना। और समय पर टीकाकरण कब करेंगे वो भी ध्यान देना है। जैसे ठंडे से स्टार्ट होने से पहले आपको पीपीआर का करा लेना है और जैसे बरसात स्टार्ट होने से पहले जैसे मई जून में एफएमडी कमांड का टीकाकरण करवा लेना अनिवार्य है। और गोट पॉक्स को भी बरसात स्टार्ट होने से पहले करा लेना है, जैसे जून जुलाई में आपको करा लेना है।
बकरियों में पीपीआर बीमारी सबसे खतरनाक एवं प्राणघातक बीमारी है। इस पीपीआर बीमारी के बारे में कहा जाता है कि जिन बकरियों को यह बीमारी हो जाती है, उसका बच पाना बेहद मुश्किल होता है। इसमें बकरी अपनी आँखों को हमेशा बंद करके रखती है या वह अपनी आँखें खोल पाने में असमर्थ हो जाती है। बकरी के मुँह के अंदर छाले या जख्म होने लगते हैं। बकरी के मुँह से बुरी तरह की बदबू आने लगती है। बकरियाँ चारा खाना बंद कर देती है। स्वस्थ बकरी को पीपीआर जैसे रोगों से बचाने के लिए समय पर टीके लगवाते रहें।
लंगड़ी बीमारी, लंगड़ी बीमारी में खास करके बरसात के समय ही भी आती है। जब ये आती है तो इसमें देखिएगा कि ज्वाइंट ज्वाइंट में जहाँ जहाँ ज्वाइंट है वहाँ पे फूल जाता है और काला हो जाएगा और वो चलने में पूरा लंगड़ा के चलेगा, जिससे कि वो चलने से असमर्थ रहता है। और देख जब उसको छुएंगे तो शरीर भी गर्म रहेगा, उसका माने बॉडी टेम्परेचर हाई हो जाती है, 104 से 5 के आसपास चला जाता है। इसका भी हम लोग समय से अगर टीकाकरण न करें तो ये इसके चपेट में आ जाती है।
अपने गॉट फार्म को हमेशा साफ और कीटाणु से मुक्त रखें। समय रहते पशु चिकित्सक से संपर्क करें। एंथ्रेक्स को गिल्टी रोग भी कहा जाता है। यह जीवाणु बकरियों के शरीर के अंदर हवा, पानी, खाना, सांस, घाव इत्यादि के माध्यम से प्रविष्ट कर सकता है।
अगर, अगर हो गई है तो जिस क्षेत्र में आप चराने के लिए ले जाते हैं या जो उसके संपर्क में बकरी है या जो उसको चराने वाला व्यक्ति है वो दूसरे बकरी से ना सटे, नहीं तो वो फैलते हुए वो सब की तरफ बढ़ते चला जाएगा। जिस क्षेत्र में वो चरने के लिए जाएगा उस क्षेत्र में भी उधर से दूसरे क्षेत्र का आता है चरने के लिए तो उससे फैल जाता है। अगर यहाँ से मान लीजिए कोई बाज़ार लेके गए तो बाज़ार से कोई दूसरे घर में लेके गए तो वहाँ पर भी फैल जाएगा। तो इस, इसका बचाव यही करना है कि टाइम से आप टीकाकरण करा के रखेंगे तो अगर दूसरे से जगह से भी अगर हुआ वाला बकरी को लेकर आएँगे तो अपनी बकरी में फैलेगा नहीं। इक्टोपैरासाइट हो जाता है, शरीर के ऊपर में कुछ ढीला हो जाता है, वो वो ढीला अगर एक में हो गया तो उसे संपर्क में जितना भी बकरी है वो सबको हो जाएगा। और उसमें हम लोग साइथियोन का भी इस्तेमाल करते हैं। साइथियोन पाउडर एक लीटर पानी में डाल करके उस शरीर को बढ़िया पोंछ देते हैं बढ़िया से, और उसके बाद आधा से एक घंटा तक छोड़ करके फिर उसको पुनः मुंह बंद मुंह बंद करके ही करते हैं। उसके बाद उसको फिर एकदम ले आकर साफ़ सुथरा में धो धा करके उसको फिर वहाँ से हटा देते हैं ताकि वो पानी द्वारा ना पिए। अगर वो पी लेगा तो बकरी भी मरने के चांसेस रहती है। एक दूसरा है कि आइवरमेक्टिन इंजेक्शन आती है, वो ऐसे तो 50 के जी बॉडी वेट पर आपको एक एम एल देना रहता है, पर हम लोग हाफ एम एल दे दे करके भी उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। जो इंडो पैरासाइट, इक्टो पैरासाइट, मतलब शरीर के अंदर में भी जो कीड़ा है, शरीर के ऊपर में भी जो खसरू वगैरह हो गया, जो बताया कि बाल झड़ जाता है, वो वो सब भी कवर करने लगता है, उससे वहाँ पर वो जो बैक्टीरिया है वो बिल्कुल साफ हो जाता है।
एक बार हर एक बकरी को एंथ्रेक्स रोग की रोकथाम हेतु टीका अवश्य लगवाएँ। वहीं निमोनिया से बकरी के फेफड़े में सूजन आ जाती है। शरीर का तापमान 144 से 148 फ़ारेनहाइट चला जाता है। बकरियों के सांस लेने की गति तेज हो जाती है। ऐसी स्थिति में किसी पशु चिकित्सक की राय से बकरियों को दवाओं का सेवन करवाएँ।
खान पान पर उसको देखिए, बरसाती घास कुछ खराब भी होता है, जिसको भूसड़ो घास बोलते हैं, उसके ऊपर में फूल फूलती है और उसका पत्ती में ऊपर भी तरफ रोयादार होता है, नीचे भी रोयादार होता है। जो जानवर उसको खा लेती है उसका पेट को काटना शुरू कर देता है। और काटना मीन्स कि उसका बॉडी जो अतड़ी है वो अतड़ी से उसमें सटना स्टार्ट होता है, वो कटना स्टार्ट होता है, जिसके वजह से वो पतला पैखाना वगैरह करना शुरू होता है, उससे अनेक प्रकार का बीमारी वहीं से खींचना शुरू कर देता है।